हेलो एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जीनियस सिविल में। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, तो आज बात करते हैं दोस्तों पावर ग्रिड में कुछ दो तीन दिन पहले एक शॉर्ट नोटिस जारी हुआ था रिक्वायरमेंट के लिए, ठीक है, सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए। तो दोस्तों आज उसका ऑफिशियली फुल नोटिस आ चुका है। तो दोस्तों जानते हैं दोस्तों पावर ग्रिड में कितनी पोस्ट हैं और कौन से डिपार्टमेंट के लिए हैं, ठीक है, और इसका पेपर कब होगा और एग्ज़ाम वो सॉरी बाकी इसकी जो फॉर्म फिल की डेट है, लास्ट डेट है और सेंटर कहाँ कहाँ है, तो जानते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता है पावर ग्रिड क्या है, एक मिनी रत्ना है, पीएसयू कंपनी है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है। अब बाकी बात करते हैं दोस्तों पोस्ट के बारे में। तो दोस्तों देख लीजिए आप, सबसे ज़्यादा दोस्तों इलेक्ट्रिकल की जो पोस्ट हैं, नंबर ऑफ पोस्ट हैं तीस, ठीक है, तीस नंबर ऑफ पोस्ट हैं, ग्यारह इसमें ओपन के लिए, ओबीसी के लिए सात, एससी के लिए छः, एसटी के लिए दो, ईडब्ल्यूएस की चार, पीडब्ल्यूडी, ठीक है, उसके लिए दो हैं। तो दोस्तों कई लोग पूछते हैं कि एनसीएल क्या हुआ, ओबीसी एनसीएल। अगर दोस्तों आपका जो सेंट्रल लेवल पर ओबीसी है तभी आप ओबीसी से फॉर्म भरना, अन्यथा आप ओपन से फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों जो सिविल की पोस्ट है, पोस्ट कम है थोड़ा, पाँच पोस्ट हैं, पर दोस्तों आपको तो एक पोस्ट चाहिए, तो पाँच जो भी पोस्ट है कम है ज़्यादा है कुछ तो हैं, ठीक है। तो जन जनरल की दो हैं, ओबीसी की एक है, एससी की एक है, एसटी की जीरो है, ईडब्ल्यूएस की एक है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ पाँच पाँच है सिविल की, इलेक्ट्रिकल की तीस, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो एज के बारे में बता देता हूँ मैं, एज कैसा कैसा रहेगा, क्या क्राइटेरिया रहेगा, ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं क्वालिफिकेशन और एज, ठीक है। हम देखेंगे दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या मांगी है। इस इस वीडियो को दोस्तों आप अंत तक देखिए क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली वीडियो, ठीक है। डिप्लोमा ट्रेनी, पोस्ट का नाम है डिप्लोमा ट्रेनी और ये है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, ठीक है। आपके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, ठीक है। अब दोस्तों याद रखना तीन साल का डिप्लोमा तो होगा आपके पास, ठीक है। मिनिमम आपको सत्तर परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, ठीक है। जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सत्तर परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है एंड एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए खाली पास होना ज़रूरी है, ठीक है, ये याद रखना। और दोस्तों एक बुरी खबर है बीटेक वालों के लिए, ये फॉर्म बीटेक वालों के लिए नहीं है। डीएमआरसी के बाद अब पीजीसीआईएल ने भी बीटेक वालों को हटा दिया है, ठीक है। डिप्लोमा वालों के लिए बुरी खबर और सॉरी बीटेक वालों के लिए बुरी खबर और डिप्लोमा वालों के लिए खुशी की बात है कि इसमें बीटेक वाले नॉट अलाउड है। यहाँ पे लिखा भी है higher technical qualification like BTech BE MTech ME with और without diploma is not allowed. अगर आप ये तो इसमें बोल रहे हैं कि डिप्लोमा के साथ साथ अगर आपका है तो तभी भी नहीं होगा, पर दोस्तों अगर आपके पास डिप्लोमा तीन साल का और मिनिमम आपके सत्तर परसेंट मार्क्स हैं तो आप इस इलेक्ट्रिकल वाले फॉर्म को भर सकते हो। जो PGCIL में इलेक्ट्रिकल के पोस्ट आर के तीस पोस्ट, उसको आप फिलअप कर सकते हो।
अब इसमें जो मैक्सिमम एज की बात करता हूँ मैं तो सत्ताईस साल आपकी यहाँ लिखा है, सत्ताईस साल जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए और तीस साल ओबीसी के लिए और बत्तीस साल एससी और एसटी के लिए। दोस्तों अगर किसी की उम्र ज़्यादा है और उसके पास अगर ओबीसी और एससी का है तो एज रिलैक्सेशन भी है तीन साल का, पाँच साल का, मैं आगे बता दूंगा, ठीक है। अब जो सेकंड पोस्ट है DIPLOMA TRANIEE CIVIL की पोस्ट है दोस्तों, यहाँ पे भी सेम क्राइटेरिया है, तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए और सत्तर परसेंट मिनिमम मार्क्स होना चाहिए, बी टेक नॉट अलाउड, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे भी एज सेम है, जनरल वालों के लिए सत्ताईस साल और तीस साल ओबीसी वालों के लिए, बत्तीस साल एससी के लिए, ठीक है। यहाँ पे एसटी भी दे रखा है जनरल के साथ, general S T E W S सत्ताईस साल, तीस साल ओबीसी, ठीक है, अगर आपके सेंट्रल लेवल पे एन सी एल, और बत्तीस साल एससी के लिए, ठीक है, इस प्रकार। अब दोस्तों बात करते हैं एज की, मैं बात कर रहा था कि एज की कितनी छूट दी जाएगी। अगर आप दोस्तों ओबीसी से और सेंट्रल लेवल पर आपका है तो तीन साल की आपकी छूट दी जाएगी, एससी से हो तो पाँच साल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए तो कोई छूट नहीं है, ठीक है, ये आपके लिए यहाँ पे कोई छूट नहीं है। अब आगे बात करते हैं, या आप पढ़ लीजिएगा, मैं पीडीएफ, हमारे, हमें पीडीएफ इसको टेलीग्राम ग्रुप में आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हो, जीनियस सिविल इंजीनियरिंग, टेलीग्राम में जीनियस सिविल इंजीनियरिंग, ठीक है। अगर स्पेलिंग किसी को मिस्टेक होती है, G S G E N I U S, ठीक है जी नहीं, वैसे मैं ग्रुप पे लिंक डाल दूंगा तो आप वहाँ से डायरेक्ट टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हो, या मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा थोड़ी देर में, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हम, एज की बात तो हो गई, ठीक है। अब बात है दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा, कैसा, कितना पेपर होगा, कितने नंबर को, जो सिलेक्शन प्रोसेस है। पहला है दोस्तों इसमें रिटन टेस्ट होगा, ठीक है, या यहाँ पे लिखा है only written test oblique computer based test shall be conduct, ठीक है। नंबर दो है टाइप ऑफ रिटन टेस्ट। अब दोस्तों इसमें दो पार्ट है, मतलब एक साथ दो पार्ट है, एक ही पेपर होगा उसमें दो पार्ट है। अब जैसे आपको पता है टी आई डी सी में सेम प्रोसेस है, इसमें 120 नंबर का आपका टेक्निकल आएगा। अगर आप इलेक्ट्रिकल से हो तो 120 नंबर का इलेक्ट्रिकल से, अगर आप सिविल से हो तो 120 नंबर का सिविल से आएगा, ठीक है। जो सेकंड पार्ट, पा, पार्ट है इसमें दोस्तों 50 नंबर का आपका एप्टीट्यूड आएगा, ठीक है, उसमें आएगा, दे, दे, देख लीजिए आप, quantity aptitude, reasoning ability, data sufficient, इस टाइप से, ठीक है। ये आप पढ़ लेना, पूरा पढ़ लेना इसको, ठीक है, टेलीग्राम में मैं डाल दूंगा। तो इसमें क्या होगा, 120 नंबर का आपका टेक्निकल और 50 नंबर का नॉन टेक, जीके इसमें नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों, याद रखना, एक अच्छी खबर है आपके लिए, जीके नहीं आएगा। तो 120 नंबर का टेक्निकल, 50 नंबर का नॉन टेक, ठीक है। अब दोस्तों 170 नंबर का पेपर आएगा, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, ठीक है। अगर आप, अगर, अगर आपके चार गलत होंगे तो एक नंबर कट जाएगा, ठीक है, one by fourth negative marking है। अब दोस्तों आपको एक चीज़ और याद रखनी, क्या, इसमें मिनिमम मार्क्स लाने ज़रूर। अगर आप जनरल और ई डब्ल्यू एस से हैं, जनरल और ई डब्ल्यू एस से हैं तो मिनिमम आपको चालीस परसेंट पहले पार्ट में जो टेक्निकल का है उसमें चालीस परसेंट आपको लाना ज़रूरी है, ठीक है, और तीस परसेंट नॉन टेक वाले पोर्शन में, ठीक है। यानी कि आपको एक सौ बीस का चालीस परसेंट छत्तीस नंबर, छत्तीस परसेंट मिनिमम, और ठीक है, और पंद्रह परसेंट नॉन टेक में मिनिमम, ठीक है। ये है जनरल वालों के लिए। अगर आप रिजर्व हो जैसे एस सी एस टी इस टाइप से, ठीक है, ओ बी सी, तो उनके लिए मिनिमम तीस परसेंट मार्क्स टेक्निकल में। यहाँ पे दोस्तों सॉरी बारह चौको अड़तालीस, एक सौ बीस नंबर का है ना, तो अड़तालीस नंबर आपको, ये जनरल वालों की बात करता हूँ मैं, जनरल वालों की चालीस परसेंट मिनिमम चाहिए और तीस परसेंट नॉन टेक में, दोनों में ज़रूरी है, कंपलसरी है दोस्तों, ठीक है। तो बारह चौको अड़तालीस, चालीस, अड़तालीस नंबर आपको टेक्निकल में ज़रूरी है मिनिमम, और, और तीस परसेंट आपको मिनिमम, यानी कि पंद्रह नंबर आपको मिनिमम ज़रूरी है। और ऐसे ही दोस्तों अगर S C S T O B C की बात करता हूँ तो तीस परसेंट आपको यहाँ पे देख लीजिए, तीस परसेंट आपको पहले पार्ट में जो टेक्निकल का है और पच्चीस परसेंट आपका नॉन टेक वाले पोर्शन में, ठीक है। तो इस प्रकार आपको लाने लाना है इसमें, ठीक है, तभी आप आपकी कॉपी चेक या जो भी होता है इसके बाद मेरिट लगेगी। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम कि अभी बताया था मैंने टेस्ट सेंटर, अगर आप उत्तराखंड से हो तो आपके पेपर देहरादून में होगा, अगर आप राजस्थान में तो जयपुर, और दिल्ली से हो तो अगर कोई सेंट्रल लेवल हो तो, क्योंकि ये नॉर्थ रीजन का, ठीक है, नॉर्थ रीजन में आता है। तो दोस्तों दिल्ली में आपका सेंटर है एक, जयपुर में, देहरादून में, जो भी आपका नियर है वहाँ आप सेंटर डाल सकते हो, ठीक है। अगर आप दिल्ली रहते हो दिल्ली, राजस्थान के नियर रहते हो तो राजस्थान, देहरादून के नियर उत्तराखंड में रहते हो तो देहरादून आपका सुटेबल रहेगा। यहाँ लिखा है दोस्तों candidate will will have to choose the test centre nearest their address और communication of their change of will be allowed. Admission test we produce the admit card, candidate have the download their admit card through the application portal, ठीक है। पोस्ट पावर ग्रिड ये कह रहा है कि दोस्तों एप्लीकेशन जो एडमिट कार्ड है बाई जो डिलीवर होता है उससे नहीं आएगा, ऑनलाइन लिंक से आएगा, ठीक है। तो आजकल ऑनलाइन का सब कुछ प्रोसेस आपको पता है। अब दोस्तों इसमें पे इसकी पे की बात कर देते हैं, ठीक है। सत्ताईस हज़ार पाँच सौ मिलेगा आपको, ठीक है। जूनियर इंजीनियर ये सब कुछ सत्ताईस हज़ार पाँच सौ से स्टार्टिंग है, ठीक है। पे स्केल पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार से ग्यारह हज़ार एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ तक। तो इसमें ये बेसिक पे पच्चीस हज़ार, तो इसमें दस बारह हज़ार एक्स्ट्रा जोड़ के जो डी ए और कमीशन जो भी होता है, यानी कि जैसे एच आर और व्हीकल का और इस टाइप से टी ए डी होता है, तो दस हज़ार एक्स्ट्रा मतलब लगभग पैंतीस के आसपास आपको मिलेगी, ठीक है। इससे पहले दोस्तों इसका पेपर जल निगम से दो तीन दिन पहले हुआ था, मतलब दिसंबर के आसपास में पावर ग्रिड का पेपर हुआ था सेम, ठीक है।
अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं आगे, जो फीस का है, फीस इसकी हमेशा तीन सौ रहती है, तो इस बार भी तीन सौ है, ठीक है। चाहे आप इलेक्ट्रिकल से हो चाहे सिविल से हो तो आपकी फ़ीस तीन सौ ही मिलेगी, तीन सौ ही होगी, ठीक है। अब दोस्तों अप्लाई आप, अगर आपको अप्लाई का लिंक नहीं मिलता है तो टेलीग्राम में मैं अपलोड कर दूंगा इसी पीडीएफ के साथ कि यहाँ पे लिख भी लिखा है, सब कुछ लिखा है कि कैसे कैसे करना है। W W dot power grid dot in पर जाना है, कैरियर सेक्शन चुनना है, जॉब जॉब पे क्लिक करना है, ओपनिंग पे, रीजनल ओपनिंग नॉर्थ रीजन पे, फिर ठीक है, फिर दिल्ली रिक्वायरमेंट, देन इसके बाद आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। आपको याद रखना है आपने जो सिग्नेचर है तीस के बी से ऊपर ज़्यादा नहीं करना है और जो फोटोग्राफ फ़ोटो आपके पचास के बी से ज़्यादा नहीं रखनी है, जे पी जी फॉर्मेट में रखनी है, ठीक है। बाकी इसमें मेन इंपॉर्टेंट लास्ट है जो डेट की डेट होती है, ठीक है, लास्ट में डेट है। अब दोस्तों जो डेट है इसकी ओपनिंग डेट आपको पता है चौबीस मई दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट दस बजे, ठीक है। तो और जो क्लोजिंग डेट है पंद्रह जून दो हज़ार इक्कीस तक। लास्ट दोस्तों फॉर्म भरने की कम डेट है, लगभग देखो पंद्रह और छः के आसपास, ठीक है। तो बहुत कम डेट है इसमें, बीस बाईस दिन है, आप जल्दी से जल्दी भर सकते हैं इसको फॉर्म। और जो दोस्तों ये आपको याद रखना है कि जो चौबीस से पच्चीस, चौबीस मई से स्टार्ट हो गई है और पंद्रह जून लास्ट इसकी डेट है, ठीक है। और जो रिटर्न जो रिटर्न टेस्ट है इसका जल्दी नोटिफाई हो जाएगा, तो इसका पेपर दो तीन महीने में हो जाएगा, कम से कम आपका अगस्त सितंबर में पेपर हो जाएगा इसका, ठीक है, जल्दी हो जाता है। पिछले बार भी दो तीन महीने में पेपर हो गया था, ठीक है। और बाकी दोस्तों यही थी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो अगर आप उत्तराखंड से हो और अगर आप सिविल और इलेक्ट्रिकल से हो, सत्तर परसेंट आपके मिनिमम मार्क्स है, तो आप ज़रूर इस फॉर्म को भरें। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत।